हैलो फ्रेंट्स, वालकम टो माई योट्यूब चनल तो फ्रेंट्स लेटेस्ट अपडेट SSE की तरफ से आ रहा है SSE के अंडर जो आपका सब इंस्पेक्टर इन दिल्ली पुलिशन C.A.P.F and Assistant Sub-Inspectant C.A.S.F. Examination 2018 का जो आपका PST और PT कंड़क्ट हुआ था जो स्वेंट्स यहाँ पे पेपर 1 में क्वालिफाई हो चुके थे जिसका आपका रिजल्ट 25 में 2019 को SSE की ओफिशल वैबसेट पे फ्रेंट्स लेटेस्ट अपडेट जो यहाँ पे SSE की ओफिशल वैबसेट पे अभी अभी आ रहा है जो स्वेंट्स यहाँ पे PST और PT में क्वालिफाई हो चुके है उनको यहाँ पे पेपर 2 के लिए शॉर्ड लिस्ट कर दिया गया है तो फ्रेंट्स इस वीडियो में हम कंपलेंट डिस्कस करेंगे कितने स्टुएंट्स को यहाँ पे पेपर 2 के लिए शॉर्ड लिस्ट कर दिया गया है और कितने स्टुएंट्स यहाँ पे PST और PT के लिए उनको बुलाया गया था लेकिन वो आपसेंट रहे हैं वो भी हम इस वीडियो में अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे और टोटल नमबर आफ कितने कैंडियेट को यहाँ पे PST और PT में क्वालिफाई कर दिया गया है और आपका जो पेपर 2 यहाँ पे कंड़क्ट होगा 27 September 2019 को उसमें आपका क्या पैटर्न रहेगा और कितने नमबर आफ स्टुटेंट्स मेल और फीमेल कैंडिडेट को यहाँ पे 27 September 2019 को जो आपका पेपर 2 कंड़क्ट होगा उसके लिए कितने कैंडिडेट को शॉर्लिस किया गया है वो भी हम इस वीडियो में अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे और पेपर 2 में आपको किस तरीके की त्यारी करनी है क्या आपका पैटर्न रहेगा कितनी नगेटिव मार्किंग रहेगी वो भी फ्रेंट्स हम इस वीडियो में अच्छे तरीके से यह जो आपके complete doubts हैं इस वीडियो में step up बे step friends से discuss करेंगे और इसके जो आपके admit card है वो कब तक यहाँ पर SSC की official regional wise websites पर आएंगे वो भी हम इस वीडियो में अच्छे तरीके से यहाँ पर prediction जो आपो friends से लगाएंगे तो सबसे पहले इसका important notice हम open कर लेते हैं जो आपको directly यहाँ पर SSC की official website से मिल जाएगा तो सबसे पहले आप यहाँ पर official notice के under देख पा रहे हैं जो आपका यहाँ पर paper 1 का exam का result declare हो था 25 May 2019 को SSC की official website पर declare हो गया था जिसमें आपके total number of candidates 20,920 candidates को यहाँ पर shortlist कर दिया गया था PST और PET के लिए जिसमें आपके यहाँ पर male और female candidates को आप यहाँ पर देख सकते हैं कितनों को यहाँ पर qualify किया गया था तो यह total जो आपके 20,920 candidates है यह यहाँ पर eligible थे PET और PST के लिए लेकिन यहाँ पर बहुत से candidates यहाँ पर absent रहे हैं जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं टेबल के under total यहाँ पर आप देख सकते हैं जो number of qualified candidates है 20,920 में से cable यहाँ पर 4,461 candidate यहाँ पर qualify हो चुके हैं PST और PT जो आपका conduct हुआ था और जो सेंस यहाँ पर qualify नहीं हुए हैं याने कि उन्होंने PST और PT दिया लेकिन उनको यहाँ पर qualify नहीं किया गया कुछ में उनके कारण height weight test उनका criteria फुल्फिल नहीं रहा होगा यहाँ फिर physically endurance test उनका फुल्फिल नहीं किया होगा तो वो यहाँ पर not qualify हो चुके हो टोटल number of candidates वो यहाँ पर है 3981 उसके बाद जो आपके यहाँ पर exempted from PT और PST याने के act service when मैं ले candidates का यहाँ पर PST और PT नहीं था वो यहाँ पर total number of candidates है 289 और total number of candidates आप यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर PST और PT देने के लिए आए ही नहीं हैं वो केवल यहाँ पर absent रहे हैं तो वो candidate आप यहाँ पर देख सकते है maximum number of candidates यहाँ पर absent रहे हैं total 12,189 candidates यहाँ पर PST और PT देने के लिए आए ही नहीं है यह यहाँ पर candidates absent रहे हैं तो यहाँ पर आप देख सकते है total number of qualified candidate male and female दोन्नों candidates यहाँ पर जो qualify हुए है वो केवल यहाँ पर 4,461 candidates है तो जो sense यहाँ पर qualify हो चुके है बहुत ही कम number है तो यहाँ पर उनके जो selection के chances आप और ज़्यादा यहाँ पर increase हो चुके हैं तो यहाँ पर total number of candidates देख सकते हैं जिनको यहाँ पर पेपर 2 के लिए shortlist किया गया है female candidates के अंडर आप यहाँ पर देख सकते है different different category wise total यहाँ पर female candidates को 332 candidates को यहाँ पर shortlist किया गया है paper 2 examination के लिए और male candidate को यहाँ पर total आप यहाँ पर देख सकते है 4,418 candidates को यहाँ पर shortlist किया गया है तो ये friends आपकी complete distribution रहेगी कितने candidate को यहाँ पे qualify किया गया है कितने students यहाँ पे reject हो चुके है और कितने number of candidates यहाँ पे absent रहे हैं PST और PT में तो जो students यहाँ पे PT और PST में qualify हो चुके हैं उनका अब यहाँ पे paper 2 examination conduct होगा जो कि आपका 27 September 2019 को friends conduct होगा male and female दोनों candidates के लिए और इसके जो आपके admit card है वो SSC की regional wise website पे declare हो जाएंगे approximately 28-21 September 2019 तक इसके जो officially admit card है वो आपके SSC की जो official regional wise website है उस पे friends पे declare हो जाएंगे जो कि हम next वीडियो में अच्छे तरिके से discuss करेंगे कि कैसे इसके admit card को download करना है तो अब हम यहाँ पे discuss कर लेते हैं जो students यहाँ पे qualify हो चुके हैं PST और PT के लिए उनका जो paper 2 अब conduct हो का उसमें आपका क्या pattern रहेगा और किस तरिके की आपको यहाँ पे strategy अबल लगानी है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका यहाँ पे pattern रहेगा paper 2 का जो अब आपका यहाँ पे conduct होने के लिए जा रहा है 27 September 2019 को तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपके subject रहेंगे paper 2 में इसमें आपके English language और comprehension फ्रेंसर रहेगा यानिके आपका यहाँ पे paper 2 में English का जो आपका aptitude हो आपका यहाँ पे check किया जाएगा यानिके English related जो आपका basic aptitude रहेदा जिसमें anonyms जिसमें आपके जो sentence correction वहाँ पे check की जाती है कि आपको यह sentence complete दिया होगा आपको वहाँ पे बताना पड़ेगा कि इसमें correction है कोई यहाँ फिर नहीं है इस तरीके का जो आपका aptitude हो यहाँ पे आपका paper 2 में check किया जाएगा तो total number आप question आपको यहाँ पे कितने पोछे जाएगे वह आपको यहाँ पे 200 question पोछे जाएगे और एक question आपका यहाँ पे एक number का फ्रेंट से रहेगा अगर आप कोई question गलत कर लोगे तो उसके आपके 0.25 mark जो आपको penalty पड़ जाएगी सही question में से वो आपके जो 0.25 mark है एक question का वो आपका वहाँ पे minus हो जाएगा तो इसलिए आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे जब आप यहाँ पे paper 2 exam देने के लिए जाएगे आपके यहाँ पे negative marking भी रहेगी 0.25 तो फ्रेंट से यह आपका यहाँ पे pattern रहेगा paper 2 examination जो आपका 27 September 2019 को conduct होगा जो students यहाँ पे qualify हो चुके है PST और PD के लिए तो फ्रेंट से जैसे ही इसके admit card SSC के official websites पे declare होते हैं तो next video में हम अच्छे तरीके से discuss करेंगे कि कैसे इसके admit card को phone से फ्रेंट से download करना है Thank you friends